नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है। युवती ने जो है हिमाचल प्रदेश का नाम जो है रोशन किया। कहाँ की न्यूज़ है, क्या न्यूज़ है, चलिए जानकारी आपको इस वीडियो में देते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ जो है, हिमाचल प्रदेश की शिलाई की बेटा बेटी जो है पुष्पा कबड्डी फील्ड में उतरते ही बन जाती है शेरनी। साउथ एशियन गेम्स में भारत को दिलाया गोल्ड। अब एशियन गेम्स में सोना जीतने का बाहर जीतने को जो है बाहर ही पसीना। पाँचवीं कक्षा में खेल चुकी हैं स्टेट। तो परिवेश परिस्थितियाँ, गांव शहर, अमीरी गरीबी अमीरी गरीबी, ये तमाम दुश्वारियाँ जो है बदतर मानसिक बीमारी के सिवाय और कुछ नहीं है। आज आपको पुष्पा से रूबरू करवाएंगे। वहीं पुष्पा जिसे जो है दिव्य हिमाचल एक्सीलेंस अवार्ड देने जा रहा है। पुष्पा जब 11 साल की थी तो उसे पता चल चुका था कि उसका जुनून क्या है। पाँचवीं कक्षा की इस छात्रा का शौक था कबड्डी खेलने का और परिवार ने पीठ पर हाथ रख दिया। बस फिर क्या, दिन और रात पुष्पा के सपने में जो है कबड्डी की रेड और दिमाग में विजयी भाव तारी रहा। तो 11 साल की पुष्पा राणा ने पाँचवीं कक्षा में पहली स्टेट कबड्डी स्टेट कबड्डी चैंपियनशिप खेली। अगले पाँच साल तक इस होनहार में होनहार के खेल में गजब का निखार आया और दसवीं क्लास में उसने प्रोफेशनल कबड्डी कोर्ट में पुख्ता कदम रखे। खेल का यह सिलसिला चल निकला और सिरमौर का मिल्ला गांव देश दुनिया के लिए जानू हो गया। अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी पुष्पा राणा को आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। उपलब्धि एक दिन का नहीं, पूरी ज़िंदगी का खेल है। पुष्पा राणा इसी मूल मंत्र पर चलते हुए आज हिमाचल सिरमौर और शिलाई के नाम का नाम की जो है पताका देश दुनिया में फहरा रही हैं। साउथ एशियन गेम्स में गोल्ड जीत चुकी पुष्पा अब चीन में होने जा रही एशियन मुकाबले 2023 के लिए पसीना बहा रही हैं। दसवीं कक्षा से लेकर अभी तक पुष्पा का ठिकाना साइंस सेंटर धर्मशाला चल रहा है। तो मौजूदा समय में एमए इंग्लिश में अध्ययन भी कर रही हैं। इस दौरान उन्होंने प्रोफेशनल तरीके से कबड्डी के हुनर को सीखते हुए चार बार जूनियर नेशनल, पाँच बार यूनिवर्सिटी गेम्स, चार बार national games, Khelo India university games, senior national championship में हिमाचल टीम के कप्तान होते हुए सिल्वर मेडल दिलाने के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नेपाल में साउथ एशियन गेम्स में भाग लेकर भारत को मेडल गोल्ड मेडल जो है दिलाया। तो दोस्तों ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।